आप में से कई लोग हाइदराबाद के चार मिनार का दौरा कर चुके होंगे और चार मिनार के ठीक बगल में स्थित भाग्य लक्ष्मी मंदिर का दौरा भी कर चुके होंगे लेकिन क्या आपने कभी हाइदराबाद में गोलकुंडा फोर्ट देखा है गोलकुंडा फोर्ट एलेंगाना राज्य में हाइदरबाद शहर के बाहरी इलाके में स्थित एक मजबूत किला है। और किले के उपर से आप पूरे हाइदरबाद शहर को देख सकते हैं। इस किले का निर्मान 11 वी शतापदी में वरंगल के राजा प्रतपारुद्र ने करवाया था। और बाद में 14 वी शतापदी में बहामनी सुल्तान और कुतुप शाही राजबंग्स द्वारा इसकी किले बंदी की गई। आंतरिक किले में महलो की खंडाहार है और एक पहारी की चोटी पर मंडप है जो 130 मीटर तक कूचा है और आसपास के सभी इमारतों का बिहंगम द्रिश्य प्रदान करता है। ये किला गोलकॉंडा सल्तानट का राजधानी के रूप में कारिय कटता था और कोल्लूर हीरे के खादानों के निकट होने के कारण ये छेत्र हीरे के प्रमुग ब्यापार केंद्र के रूप में जाना जाता था जिसे गोलकॉंडा डाइमंड्स के नाम से हम लोग जानते है सत्रावी शतपदी के दोरान गोलकोंडा में एक मजबूत कॉटन इंडास्ट्री मौजूद था घरेलू और निर्यात खापत के लिए बड़ी मात्रा में यहां से कपास यानी कॉटन का उत्पदन किया जाता था और यहां से इरान यूरोप जैसे जगा पे एक्सपोर्ट होता था भारतिय सेना अब इस किले के आसपास एक आर्टिलरी रेजिमेंट सेंटर चलाती है यदि अब हाइदराबाद में हैं तो गोलकोंडा फोर्ट का दोरा करना ना भूले जै हिंद